चैप्टर इंपॉर्टेंट सेक्शन की सीरीज में सब हमारे पास चैप्टर नंबर टू है Charts में, और उसमें हमने दो uh, मतलब ओवरऑल सेक्शन नंबर 23 से लेकर 42 तक का डिस्क्रिप्शन है। चलें तो भाई 23 में जो फर्स्ट है दैट इज कॉल्ड प्रोस्पेक्टस की डेफिनेशन इतनी काम की नहीं है, बट फिर भी एक बार पढ़ के जाए सब, ये आपका काम का नहीं है। सेक्शन 24 से हमें कोई मतलब नहीं है। हाँ, डीम्ड प्रोस्पेक्टस वाला कॉन्सेप्ट काम का है, ये एग्जाम में पढ़ के जरूर जाए, राइट। फिर इसके बाद सेक्शन 26 काम का नहीं है, बट याद रखना 26 वाले में ये वाला लाइन याद रखना, एग्जाम में एमसीक्यू इसके ऊपर आ सकता है। सेक्शन नंबर 27 ज़्यादा काम का नहीं है, बट आपको इसमें याद रखना है कि भाई डिसेंटिंग वालों को एग्जिट ऑप्शन देना है, और कल के दिन मेरी कंपनी ने जो पैसा रेस किया था उससे आप ये वाला ऑब्जेक्ट नहीं कर सकते। सेक्शन 28 ओएफएस इंपॉर्टेंट है, 29 कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, 31 इंपॉर्टेंट है जो बात करता है शेल्फ प्रोस्पेक्टस की, 32 आरएचपी इंपॉर्टेंट है, राइट, 33 इंपॉर्टेंट नहीं है। याद रखना बिना सेक्शन 34 एंड सेक्शन 35 पढ़े एग्जाम में एंट्री मत करना, क्योंकि भाई प्रोस्पेक्टस में सबसे इंपॉर्टेंट जो सेक्शंस हैं वो है 34, 35 एंड 42 प्राइवेट प्लेसमेंट वाला अपना। 36 ज़्यादा काम का नहीं है, 38 ज़्यादा काम का नहीं है। अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज वाला जो कॉन्सेप्ट है इसमें ये याद रखना कि भाई पैसा वापस करना है 15 डेज में, वरना ब्याज लगेगा 15%। एक चीज़ ये हो गई है, और एक चीज़ याद रखना है आपको ये वाली चीज़, सेबी गाइडलाइंस में क्या कंसेप्ट है एप्लीकेशन मनी वाला। सेक्शन नंबर 40 में रेट ऑफ अंडरराइटिंग कमीशन ये याद रखना है आपको, और याद रखना विच एवर इज लोअर है। 42 बेहद इंपॉर्टेंट, पूरा का पूरा सेक्शन इंपॉर्टेंट, तो आपको ये 42 में याद रखना है। और खासकर से अगर हम 42 तो बेसिकली आपको हर एक चीज पर वो एमसीक्यू का या प्रैक्टिकल क्वेश्चन का कुछ भी क्वेश्चन ड्राफ्ट कर सकता है, तो आपको 42 प्राइवेट प्लेसमेंट पूरा का पूरा पढ़ के जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।